साई की बात। बच्चे, तुम क्यों सोचते हो मेरे बच्चे इतना? क्यों? भविष्य की चिंता क्यों करते हो मेरे बच्चे कि कल क्या होगा? तुम जानते हो कि तुम्हारा आज कितना खूबसूरत है और कल भी तुम्हारा इससे ज़्यादा खूबसूरत होगा, जो तुम्हारे साई ने तुम्हारे लिए लिखा है मेरे बच्चे। कल की चिंता क्यों करनी मेरे बच्चे? बल्कि जानते हो तुम्हारे साई ने तुम्हारा भविष्य बहुत सुंदर लिख दिया है मेरे बच्चे, बहुत सुंदर। तुम बस चिंता मत करो, क्योंकि लिखने वाला तुम्हारा साई है मेरे बच्चे। क्यों चिंता करते हो? और कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ कि अपने मन को विचलित क्यों करते हो मेरे बच्चे? तुम्हारा मन इतना अशांत क्यों रहता है? क्यों मेरे बच्चे? शांत क्यों नहीं रखते अपने मन को? जब मैं तुम्हारे साथ हूँ, हर बार तुम्हारे साथ हूँ, हर बार तुम्हारा साथ देता हूँ, कोई काम तुम्हारा रुकने नहीं देता मेरे बच्चे। फिर भी तुम चिंता में घुले जाते हो, क्यों मेरे बच्चे? और सुनो, मैंने अपने कुछ बच्चों को सच दिखाया है। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, वो सच थोड़ा कड़वा है। वो सच लाना पर मेरे बच्चे तुम्हारे लिए ज़रूरी था, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम किसी झूठ में जियो मेरे बच्चे। मैं कभी नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ धोखा हो, कभी नहीं चाहता। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, जो सच तुम्हारे सामने आया है ना, इतनी कड़वी औषधि बनकर तो मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, इसे स्वीकार करना तुम्हारे लिए आसान नहीं है मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ, लेकिन ये सच लाना तुम्हारे सामने बहुत ज़रूरी था। मैं नहीं चाहता था मेरे बच्चे कि आने वाला कल तुम्हारा बहुत बुरा हो, मैं नहीं चाहता था। मैं चाहता हूँ कि तुम अभी से इतना मज़बूत बन जाओ ना कि आने वाले कल में तुम अपने आप को संभाल पाओ मेरे बच्चे। इससे कुछ सीख कर आगे बढ़ो और किसी पर भी ना इस तरह विश्वास मत करना मेरे बच्चे कि आगे चल के तुम्हें दोबारा धोखा मिले। मैं कभी नहीं चाहता मेरे बच्चे कि तुम्हें दुख हो। और सुनो, अपने कुछ बच्चों को बोलना चाहता हूँ मैं कि वो इतना ज़्यादा व्यस्त रहने लगे हैं ना कि वो साइंस का चरित्र भी नहीं पढ़ पाते हैं, उन्हें वक्त नहीं मिलता। तो मेरे बच्चे, चाहे वक्त निकालो मेरे बच्चे, चाहे एक अध्याय पढ़ो या आधा पढ़ो या छोटा सा ही पढ़ो मेरे बच्चे, लेकिन पढ़ो ज़रूर मेरे बच्चे, क्योंकि तुम्हें उसमें बहुत कुछ संकेत मिलेंगे मेरे बच्चे, जो तुम्हारी ज़िंदगी से जुड़े हुए होंगे मेरे बच्चे, जिससे तुम्हें आगे का रास्ता बहुत आसान हो जाएगा। तुम्हें समझ आएगा मेरे बच्चे कि तुम्हारा साईं तुम्हें क्या समझाना चाहता है, तुम्हें क्या संकेत देना चाहता है, तुम्हें समझ आएगा। और सुनो, उदी तुम्हारे पास खत्म हो चुकी है ना, मैं जानता हूँ वो तुम्हारे पास पहुँच जाएगी। जो ज़रिया मैं तुम्हें दिखाऊँगा ना, उस ज़रिए से तुम्हारे पास में उदी पहुँच जाएगी मेरे बच्चे। और सुनो, अपने कुछ बच्चों को समझाना चाहता हूँ, ये ज्योतिष विद्या के चक्कर में मेरे बच्चे क्यों पड़ जाते हो मेरे बच्चे, क्यों इधर उधर भटकती हो, क्यों सब पर विश्वास करते हो? तुम जानते हो ना, ये कुंडली लिखने वाला तुम्हारा साईं है। तुम्हारा साईं चाहे तो तुम्हारी किस्मत को पलट सकता है, तुम्हारे भाग्य को पलट सकता है मेरे बच्चे। तो क्यों चिंता करते हो? और जानते हो, जिस ज्योतिष के पास तुम जाते हो ना मेरे बच्चे, जिस पर तुम विश्वास करते हो, उसे बनाने वाला भी तुम्हारा साईं है मेरे बच्चे। क्यों विश्वास करते हो तुम? अगर मैं चाहूँ ना तो तुम्हारे भाग्य की रेखा को पलट सकता हूँ।
और अपने कुछ बच्चों को तो मैं बहुत डांटना चाहता हूँ, बहुत, मुझे बहुत गुस्सा आता है उन पर। वो इतना सोचते हैं ना, इतना सोचते हैं कि उनका मानसिक तनाव बढ़ता जा रहा है। मैं उनसे हमेशा मना करता हूँ कि मत सोचा करो मेरे बच्चे, क्यों इतने चिंता में घुले जाते हो, क्यों मेरे बच्चे? जब तुम्हारा साईं तुम्हारे साथ है, जब भी तुम्हें ऐसा लगे ना कि तुम्हें नकारात्मक सोच तुम्हारे आसपास आ रही है, तो उस वक्त मेरी लीलाओं का श्रवण किया करो, हो सके तो मेरे भजन सुना करो, मेरा नाम जाप किया करो। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं मेरे बच्चे जिससे तुम अपने आप को व्यस्त रख सकते हो। घर में बहुत सारे काम होते हैं करने वाले, वो किया करो ना मेरे बच्चे। जो तुम्हारे शौक है, जो तुम्हारा शौक है मेरे बच्चे, उसे किया करो ना। जो तुम्हारे पसंदीदा काम है उसे किया करो ना मेरे बच्चे। जितना हो सके ना अपने आप को व्यस्त रखने की कोशिश किया करो। तुम जितना अपने आप को व्यस्त रखोगे ना मेरे बच्चे, तो उतना खुश रहोगे, उतना चिंता मुक्त रहोगे मेरे बच्चे। और सुनो, कुछ मेरे बच्चे जो यंत्रों को बहुत देर तक देखते हैं, रात रात तक देखते हैं मेरे बच्चे, क्यों मेरे बच्चे? जो नींद का समय होता है ना, तो सोया करो मेरे बच्चे, पूरी तरह से निंद्रा लिया करो मेरे बच्चे। अगर ढंग से सोओगे नहीं ना मेरे बच्चे, अगर ढंग से तुम्हारी नींद पूरी नहीं होगी तो कैसे अपना काम कर पाओगे मेरे बच्चे? फिर अगले दिन तुम आलस में रहोगे, परेशान रहोगे, तुम्हारी नींद नहीं पूरी होती मेरे बच्चे, तो मत किया करो ऐसा। खुश रहो मेरे बच्चे, बहुत खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।